इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. डेली मेट जीपी एक टैबलेट एसार मधुमेह विरोधी दवाओं के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंध रखता है. यह वयसकों में टाइब दो मधुमेह के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का एक सयोजन है. यह मधुमेह वाले लोगों में रक्ट शरकरा के स्तर को नियंत्रत करने में मदद करता है. डेली मेट जीपी एक टैबलेट एसर को खाने के साथ ही लेना चाहिए. सबसे अधिक लाब पाने के लिए इसे नियमित रूप से प्रतीक दिन एक ही समय पर लें. आपका डॉक्टर टै करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर आपके रक्ट शरकरा के स्तर के अनुसार काम करने के तरीके के अनुसार बदल सकती है. भले ही आपको अच्छा लगे या आपका बलड शुकर लेवल नियंत्रित हो, इस दवा को लेते रहें. यदि आप अपने चिकित्सक से परामर्श के बिना इसे रोक देते हैं, तो आपके रक्ट शरकरा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षती, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का खत्रा हो सकता है. याद रखे कि यह एक उपचार कारेक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए. आपकी जीवनशेली मधुमे को नियंत्रत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. डेली मेट जीपी एक टैबलेट एसर का सबसे आम दुषप्रभाव निम्न रक्त शरकरा का स्तर, यानि की हाईपोग्लाइसीमिया है. सुनिश्चित करें कि आप निम्न रक्त शरकरा के स्तर, जैसे पसीना, चक्कराना, सिर्दर्द और कपकपी होने के संकेतों को पहचानते हैं और जानते हैं कि इससे कैसे निपटना है. इसे रोकने के लिए नियमित भोजन करना महत्वपूर्ण है और हमेशा आपने साथ शरकरा युक्त भोजन या फलों का रस जैसे ग्लूकोस का तेजी से काम करने वाला स्रोत रखें. शराब पीने से आपके निम्न रख्ट शरकरा के स्तर का खत्रा भी बढ़ सकता है और इससे बचना चाहिए. अन्य दुश प्रभाव जो इस दवा को लेने पर देखे जा सकते हैं, उनमें स्वाद में बदलाव, जी मिचलाना, दस्थ, पेट दर्द, सिर्दर्द और उपरी श्वास नलिका में संक्रमन शामिल हैं. कुछ लोगों को लग सकता है कि उन्होंने इस दवा से वजन बढ़ाया है. यदि आपको टाइप 1 डाइबिटीज मिलिटिस है, यदि आपको डाइबिटिक कीटो एसिडोसिस, यानि की आपके रक्त में एसिड का उच्छ स्तर है, या यदि आपको किड्नी या लीव की गं हिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. आपके रक्त शरकरा के स्तर की नियमित रूप से जांच की जानी चाहिए और आपका डॉक्टर आपके रक्त कोशिकाओं की संख्या और यकृत के कारे की निग्रानी के लिए रक्त परीक्षन की स करें और और नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद